नमस्कार, दिन भर की तमाम बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूँ निष्ठा। भारतीय सेना के पायलटों एवं उनकी अपनी पूरी टीम को हृदय से नया हिंदुस्तान की जनता के 125 करोड़ जनता का सलूक और सलाम एवं प्यार। भारतीय सेना के पायलटों को सबसे पहले अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री राहुल गांधी जी ने बधाई देकर उनका हौसला अफजाई करने के बाद में पूरा नया हिंदुस्तान हमारी अपनी सेना को बधाई देने में लगा है और अपने आप को आनंदित, गौरवान्वित एवं प्रफुल्लित महसूस कर रहा है।
आज हमारे इंडियन आर्मी माननीय मोदी जी के कहने के अनुसार पाकिस्तान में 400 आतंकवादियों का सफाया किया गया है। इस उपलक्ष्य में आज हम भारतवासी आईडी कॉलेज समस्त स्टाफ आज इस उपलक्ष्य में हम लोग जश्न मना रहे हैं।
आज हमें इस बात की बहुत खुशी है कि जो हमारे प्रधानमंत्री ने जो कहा, आज वो करके दिखाया। आज पाकिस्तान में 400 आतंकी ढेर हुए हैं। इस उपलक्ष्य।
पीओके के आतंकी कैंपों पर भारतीय वायुसेना की बड़ी कार्रवाई के बाद प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में CCS cabinet committee on security की बैठक हुई। इस बैठक में पीएम के अलावा गृह मंत्री राजनाथ सिंह, रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण, वित्त मंत्री अरुण जेटली, एनएसए अजीत डोभाल समेत उच्च अधिकारियों ने हिस्सा लिया। आतंकवाद की पनाहगाह बना पाकिस्तान। भारतीय वायुसेना द्वारा किए हमले के बाद अब और मुसीबत में फंसता नजर आ रहा है। एक तरफ आतंकवाद के मुद्दे पर पाक की पूरी दुनिया में थूथू हो रही है, वहीं दूसरी तरफ इमरान खान सरकार को अपने ही मुल्क में सवालों के कटघरे में खड़ा होना पड़ रहा है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की दसवीं बोर्ड परीक्षा के दौरान सोमवार को बक्सर में गणित का पर्चा परीक्षा शुरू होने से पहले ही आउट हो गया। बक्सर के एसपी उपेंद्र नाथ वर्मा ने बताया कि पर्चा आउट करने वाले गिरोह के दो लोगों को पकड़ा गया है। यूनेस्को की ओर से विश्व धरोहर घोषित शिमला कालका रेलवे ट्रैक पर गाड़ियों की स्पीड बढ़ाने के लिए सोमवार को पहली बार चार कोचों के साथ हाई स्पीड ट्रायल हुआ। शोघी और शिमला के बीच 35 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से इंजन के साथ कोच दौड़ाए गए।